नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा। दोस्तों, चाहे आपका सर्दियों में खून गाढ़ा होने की समस्या हो या नसों में गैस हो गई हो या बीपी या कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो, दोस्तों इन सभी समस्याओं में एक कारगर तरीके से काम करेगा और सिर्फ 2 दिन में ही आपको चमत्कारी असर दिखाई देगा। आपका शरीर निरोगी बनता हुआ आपको खुद महसूस होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस चीज की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों kali mirch. ये होती है दोस्तों kali mirch. दोस्तों kali mirch diuretic, anti inflammatory, digestive, memory booster और दोस्तों इसके अंदर पेन रिलीफ गुण पाए जाते हैं। दोस्तों ये सभी गुण विभिन्न तरह की समस्याओं का एक कारगर इलाज है। तो चलिए दोस्तों आपको पहले बताते हैं कि यदि आप kali mirch का सेवन करते हैं तो इससे क्या-क्या फायदे होंगे। फिर आपको बताएंगे कि आपने इस नुस्खे को बनाना कैसे है और कैसे करना है इसका प्रयोग। दोस्तों kali mirch पाचन के लिए बहुत अधिक कारगर औषधि है। यह आपके पाचन को मजबूत करती है, जिससे कि आप पेट के रोगों से बचे रहते हैं, कब्ज, गैस और एसिडिटी से बचे रहते हैं। दोस्तों सर्दी खांसी से राहत दिलाने में भी बहुत अधिक कारगर है ये kali mirch. इसका प्रयोग करके आप अपने कफ वाली खांसी का इलाज कर सकते हैं, जमा हुआ कफ को बाहर निकाल सकते हैं। दोस्तों यदि आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं तब भी kali mirch बहुत अधिक कारगर औषधि की तरह काम करती है, क्योंकि ये आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करेगी, जिससे कि आपका वजन तेजी से कम होगा। कोलेस्ट्रॉल के लिए दोस्तों सर्दियों में खून गाढ़ा होने की समस्या होती है। एक तो ये आपके khoon ko patla करने का काम करेगी, ऊपर से आपके खून को साफ करने का काम करेगी और यदि आपका खून साफ होगा, उसमें कोई गंदगी नहीं होगी, तब आपको कोलेस्ट्रॉल की कोई समस्या नहीं होगी, ना ही आपको heart blockage और heart attack यानी कि dil ki bimariyon का सामना करना पड़ेगा। नसों में गैस की समस्या का भी ये कारगर इलाज है। आपके ब्लड प्रेशर को हाथों हाथ कंट्रोल करने का काम करती है। दोस्तों यदि Diabetes का कोई रोगी इसका सेवन करता है तो उसके लिए भी ये कारगर दवा है, क्योंकि kali mirch में एंटी हाइपरग्लाइसेमिक एजेंट होते हैं जो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को कम करने के लिए जाने जाते हैं। जोड़ों के दर्द और गठिया के दर्द के लिए भी एक कारगर दवा है। ये आपके दर्द को खींचकर बाहर निकालने का काम करती है, आपके हर तरह के दर्द को चूस जाने का काम करती है, जिससे कि आपको इस दर्द का सामना नहीं करना था। तो देखा दोस्तों कैसे एक कारगर दवा की तरह काम करती है kali mirch. तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इस kali mirch का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों इस नुस्खे के बनाने के लिए आपको सिर्फ दो सामग्री चाहिए। पहली चाहिए kali mirch और दूसरी चाहिए शहद। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों आपने क्या करना है, kali mirch के कुछ दाने लेकर उनको आग पर सेक लेना है। जैसे कि मैं तवे पर रखकर इनको सेक रहा हूँ, आपने भी ऐसे ही कर लेना है, या आप किसी बर्तन में भी ऐसे कर सकते हैं, फ्राई पैन में ऐसे कर सकते हैं, किसी में भी, या तवे पर भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं ये कर रहा हूँ। अब आपने इनको कूट लेना, इनका पाउडर बना लेना है, जैसे कि मैं इनका ये पाउडर बना रहा हूँ। दोस्तों आपने भी सेम ऐसे ही करना है। अब दोस्तों आपने एक चम्मच शहद में इस kali mirch के पाउडर को मिक्स करके इसका सेवन करना है। और दोस्तों सबसे मेन बात तो ये है कि आप इसका सेवन दिन में किसी भी समय कर सकते हैं और अपनी बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों 2 दिन में ही इस औषधि का आपको कारगर रिजल्ट दिखाई देता है और आपकी बीमारियां छूमंतर की तरह गायब हो जाती हैं। आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाती है। दोस्तों आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाता है क्योंकि यह एंटी एजिंग की तरह भी काम करेगा। दोस्तों वैसे तो आप kali mirch की चाय बनाकर भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक फायदा इसका शहद के साथ लेने से ही है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी एक मिनट का ये नुस्खा अपनाइए, कोलेस्ट्रॉल बीपी को हाथों हाथ कंट्रोल कीजिए और अपने शरीर की बीमारियों से छुटकारा पाइए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।